Hello दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसे कि मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अभी खबर का काफ़ी दिनों से इंतज़ार किया जा रहा था मार्केट में कि ये कब आएगी खबर, ये खबर कब आएगी, और वो खबर दोस्तों कल नाइट में आ चुकी है। ठीक है, जिससे शेयर होल्डर के अंदर काफ़ी खुशी देखने को मिल रही है। तो वो किस कंपनी से रिलेटेड क्या न्यूज़ आई है, क्या खबर आई है, वो हम देखने वाले हैं। प्रॉपर डिटेल में आप लोगों को मैं बताने वाला हूं। उससे पहले मार्केट का अपडेट देख लेते हैं। तो आज हमारा मार्केट आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तेज़ी दिखा रहा है, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी दोस्तों मार्केट के अकॉर्डिंग आई है, तो बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। करीबन 16,950 पे मार्केट ट्रेडिंग कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था 16,818 का, छोटा सा गैप डाउन लेता है 16,798, हाई लगाता है 16,969 का और लो लगाता है दोस्तों 16,747 का। आप देखते हैं कि आज अगर दिन भर में मार्केट 17,000 जाता है तो उसके बाद क्या मोमेंटम मार्केट दिखाता है, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी बहुत स्ट्रॉन्ग आई है, बहुत स्ट्रॉन्ग कमेंट्री भी आई है। अगर यहाँ से फिर से प्रॉफिट बुकिंग आती है तो समझ जाना कि दोस्तों ये जो डिमांड एरिया है ये हल्के पतले में ब्रेक नहीं होगा, काफ़ी मजबूती चाहिए मार्केट को 17,000 के ऊपर जाने के लिए। तो देखते हैं क्या होता है अगर आज मार्केट 17,000 जाता है उसके बाद। ठीक है, तो जो भी अपडेट आता है हम प्रोवाइड करेंगे, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए सबसे पहले स्टॉक का परफॉर्मेंस देख लेते हैं आज का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक में दोस्तों आज हमें हल्की सी गिरावट देखने को मिल रही है और 729 रुपये पर अभी स्टॉक ट्रेडिंग कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था 733 रुपये 85 पैसे, स्टॉक ओपन होता है 733 रुपये 85 पैसे, सेम प्राइस पे। हाई लगाता है दोस्तों 740 रुपये 55 पैसे और लो लगाता है 725 रुपये के आसपास। एक अच्छा खासा व्यू हमें देखने को मिला दोस्तों यहाँ पर इस स्टॉक के रिलेटेड। इस स्टॉक का 52 वीक का हाई देखेंगे तो 1168 रुपये का देखने को मिलता है। एक महीने की ट्रेडिंग सेशन की मैं बात करता हूँ तो काफ़ी ऊपर से स्टॉक गिरा हुआ है, आप देख सकते हैं। 6 महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो 6 महीने पहले स्टॉक काफ़ी नीचे था, मतलब जून जुलाई में काफ़ी ऊपर तक गया और अभी पूरी प्रॉफिट बुकिंग आ चुकी है। लास्ट एक साल की अगर मैं बात करता हूं तो एक साल में स्टॉक में 21% से ज़्यादा की गिरावट है। लेकिन ओवरऑल का अगर मैं आपको परफॉर्मेंस दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं ये कंपनी यहां से चालू हुई थी, यहां तक इस कंपनी का कोई मोमेंटम नहीं था। मतलब 2014 जनवरी फरवरी में ये पेनी स्टॉक था। ठीक है, 2014 में जब सभी जन मार्केट को बहुत अच्छी तरीके से जानने लगे थे, जानने तो तभी लगे थे जब 2008 में सबसे बड़ी गिरावट हुई थी मार्केट में। ठीक है, उसके बाद से आप देख सकते हैं स्टॉक में कितना शानदार मूवमेंट देखने को मिला। ठीक है, तो हम किस कंपनी की बात करें, हम बात करें दोस्तों aarti इंडस्ट्री लिमिटेड की, जो कि एक फार्मा कंपनी भी है, एक केमिकल कंपनी भी है। तो अब ये क्या करने जा रही है, सभी को पता है कि अपना एक बिजनेस अलग करने जा रही है, मतलब DEMERGER करने जा रही है। तो अपना एक बिजनेस अलग करेगी तो शेयर होल्डर को कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा। ठीक है, तो कुछ स्वाइप रेशो भी यहाँ पर प्रोवाइड किया है और जो RECORD DATE है, ठीक है, इस इवेंट में पार्टिसिपेट करने की, वो यहाँ पर आ चुकी है। ठीक है, तो क्या है पूरा डिटेल में आपको अपडेट करता हूँ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं CNBC TV 90 के साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और यहाँ पर जो अपडेट है वो आप देख सकते हैं, हमें क्या देखने को मिल रहा है। 29 सितंबर का ये अपडेट है, मतलब कल का, ठीक है। आरती इंडस्ट्री जो अपना फार्मा बिजनेस है वो लिस्ट करने जा रही है, ठीक है। कब? मिड दिसंबर में, ठीक है, मिड दिसंबर में ये होने वाला है। थोड़ा सा मैं इसको जो मतलब ये यहाँ से मतलब दिख नहीं रहा है आपको, ठीक है, ये यहाँ पर मिड लिखा हुआ है, मतलब मिड में, मतलब 14-15 दिसंबर तक या 16 दिसंबर तक जो फार्मा बिजनेस है आरती फार्मा लैब करके, ठीक है, वो मार्केट में लिस्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखें तो क्या है RECORD DATE दोस्तों, स्वाइप रेशो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि स्वाइप रेशो क्या है। अब देखिए, स्वाइप रेशो ऐसा कंपनी ने बताया एक PDF के माध्यम से कि अगर आप लोगों के पास आरती इंडस्ट्री के 4 SHARE है जो अभी करंट में कंपनी है ना उसके, जो मैंने अभी आपको दिखा के लाया हूँ, ठीक है, 4 SHARE है अभी, तो ही आपको एक SHARE जो उसकी नई कंपनी लिस्ट होगी मार्केट में दिसंबर में आरती फार्मा लैब, तो वो मिलेगा। 4 SHARE पे एक SHARE मिलेगा, ठीक है, 4 SHARE पे एक SHARE. अगर आपके पास 3 है, 7 है, 9 है, 10 है, ठीक है, तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये कंपनी ने साफ बोल दिया है, मतलब कैश पेएबल नहीं है। मतलब जो मान लीजिए 3 के हिसाब से जो स्वाइप रेशो बन रहा है तो उसका पैसा आपको दिया जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सारी कंपनी करती है लेकिन ये कंपनी नहीं कर रही है। तो आपको इसको 4 के फॉर्म में कन्वर्ट पड़ेगा। यहाँ पर 4 खरीदना, 4 करना पड़ेगा, यहाँ पर 8 करना पड़ेगा, यहाँ पर दोस्तों 12 करना पड़ेगा, तभी दोस्तों आप क्या करोगे, ये एक SHARE के लिए एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है। मतलब आपको 4 का टेबल आना चाहिए, मतलब 4 का जो पहाड़ा रहता है, 4, 8, 16, 20, 24, ठीक है, 28, ये आना चाहिए, तभी दोस्तों आपको ये जो स्वाइप रेशो है कंपनी की तरफ से वो मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा, ठीक है। और इसका RECORD DATE क्या रखा गया है तो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस इवेंट में, इस DEMERGER में दोस्तों जो पार्टिसिपेट आपको करना है, ठीक है, आपका जो स्वाइप रेशो मैंने आपको बताया है कि 4 के फॉर्म में आपको SHARE खरीदना है या SHARE अपने पोर्टफोलियो में रखना है। मैं यहाँ पर उदाहरण बता रहा हूँ, खरीदने का राय नहीं दे रहा हूँ, पहले मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए एक एजुकेशन और एक नॉलेज लेवल का है, ठीक है। यहाँ पर खरीदने की राय नहीं दे रहा हूँ। अगर आपको इस पार्टिसिपेट करना है इस DEMERGER में, 4 के फॉर्म में आपको SHARE आगे लेके जाना है, 4, 8, 12, 16, 20, 24 ऐसे, तो ही दोस्तों आपको जो मिलेगा, कब मिलेगा, 20 अक्टूबर, ये RECORD DATE रखा गया है, ठीक है, ये RECORD DATE रखा गया है। और एक्स डेट मान के चल सकते हैं 19 अक्टूबर। तो आप लोगों को 18 अक्टूबर से पहले पहले दोस्तों क्या करना पड़ेगा, इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा और जो अपना रेशो है वो मिला के चलना पड़ेगा। अदरवाइज़ आपके पास 3 SHARE हैं और आपकी नींद अगर बाद में खुलती है, ठीक है, कब आपकी नींद खुलती है, 19 तारीख को, और आप सोचते हैं कि चलो मैं अब इस स्वाइप रेशो को मिला लेता हूँ, मेरे पास 3 है तो एक खरीद लेता हूँ, मुझे मिल जाएगा, तो नहीं मिलेगा। 18 तारीख तक आपकी नींद खुल जाती है तो ठीक है, 18 तारीख तक अगर ये इवेंट आप कर लेते हो कंप्लीट, ठीक है, तो ही आपको ये शेयर मिलेगा, अदरवाइज़ नहीं मिलेगा, ठीक है। और शेयर कब मिलेगा? जब दोस्तों कंपनी मार्केट में लिस्ट हो जाएगी तब। जैसे अभी आप लोगों ने देखा होगा कि मदरसन सुमी सिस्टम लिमिटेड था पहले कंपनी, वो उसकी पेरेंट्स कंपनी में मर्ज हो गया और उसका एक जो बायरिंग वाला बिजनेस अलग हुआ, उसमें आपने देखा कि जब लिस्ट हुआ तभी दोस्तों जो शेयर है वो डीमेट में क्रेडिट हो गए थे, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को सभी चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। अब आरती इंडस्ट्री दोस्तों एक अच्छी खासी कंपनी है, फंडामेंटल कंडीशन भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। मैनेजमेंट की तरफ से कमेंट्री ये आई है दोस्तों कि दोनों बिजनेस को अलग करने का ये फैसला इसलिए ले रहा है मैनेजमेंट क्योंकि दोनों कंपनियों का जो बिजनेस है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। जब ये दोनों अलग अलग हो जाएंगे ना तो दोनों का जो मैनेजमेंट है वो अच्छे से अपने बिजनेस पे फोकस कर पाएगा और उसको बहुत अच्छी तरीके से आगे लेकर जाएगा, जिसके लिए दोस्तों ये जो DEMERGER है ये हमें होते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये DEMERGER दोस्तों दिसंबर में कंप्लीट हो जाएगा, मतलब 3 महीने में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, मतलब 2.5 महीने के अंदर अंदर दोस्तों ये जो बिज़नेस है अपने मेन बिजनेस से अलग हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद इसका जो भी मार्केट कैपिटलाइजेशन रहेगा वो हमको दिखने लगेगा, ठीक है। और इसके रिलेटेड जो मार्केट में अपडेट आएगा वो भी हमें दिखने लगेगा, ठीक है। और इसका जो Q2 का नंबर, Q3 का नंबर, Q4 का नंबर जो भी आएगा वो भी हमें अलग से दिखने लगेगा, ठीक है। तो ये पूरी चीज़ें मैंने आप लोगों को समझा दी है। अब मैं कंपनी का फंडामेंटल कंडीशन आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दोस्तों आरती इंडस्ट्री जो इंडिया की लीडिंग मैन्युफैक्चरिंग केमिकल कंपनी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके साथ ही फार्मास्यूटिकल भी ये कंपनी काफ़ी लीडिंग पोजीशन इसको हासिल है, ठीक है। तो कंपनी दोस्तों केमिकल का मैन्युफैक्चरिंग करती है और उसके साथ ही अगर हम देखें तो फार्मा में कंपनी काम करती है, एग्रो केमिकल में काम करती है, पॉलीमर में काम करती है, ठीक है। और भी बहुत सारे ऐसे कंपनी के बिजनेस है जिसमें कंपनी काम करती है। तो ये जो फार्मा वाला जो बिजनेस है ना कंपनी का, ये अलग होने जा रहा है। उसके साथ ही अभी आप देखेंगे तो अभी कंपनी का मार्केट कैप हमें देखने को मिल रहा है 26,472 करोड़ का। जब फार्मा कंपनी अलग हो जाएगी तो उसका कितना रहेगा वो देखने वाली बात है। कंपनी का भी PE earning ratio जो है वो 19.8 का है। जब ये अलग हो जाएगा बिजनेस, जब यहाँ पर और कुछ अपडेट होगा, रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देखिए 22.1%, रिटर्न ऑन इक्विटी 27.8%, face value 5 रुपये का है, ठीक है। और यही फेस वैल्यू के साथ दोस्तों वो कंपनी भी लिस्ट होगी, ठीक है। अभी फेस वैल्यू 5 रुपये का है ना आरती इंडस्ट्री का, तो आरती फार्मा लेक का भी दोस्तों 5 का ही रहेगा। उसके साथ ही कंपनी का लास्ट 5 साल का CAGR का ग्रोथ अगर आप देखेंगे तो लगभग 33% के आसपास का है। इस इंडस्ट्री में दोस्तों आरती इंडस्ट्री 8वें पायदान पर आती है जो केमिकल के फॉर्म में, क्योंकि केमिकल सबसे ऊपर है, उसके बाद फार्मा, ठीक है। क्वार्टरली अपडेट अगर आप देखें तो जून क्यू में कंपनी ने 1972 करोड़ के सेल्स की थी, मतलब कंपनी सेल्स तो बहुत अच्छा कर रही है, तो प्रॉफिट भी दोस्तों कंपनी बहुत अच्छा निकाल ही रही है, मतलब 3 डिजिट में कंपनी का अभी प्रॉफिट निकल रहा है। उसके साथ ही सालाना तौर का अगर आप देखेंगे तो मार्च 2020 में आप देखिए क्या सेल्स था, 21 में देखिए क्या था और 22 में देखिए क्या है। बहुत शानदार तरीके से कंपनी का सेल्स इंक्रीज़ हुआ है और प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं कि 2020, 21 और 22 तीनों साल में देख सकते हैं कितना शानदार कंपनी ने प्रॉफिट निकाला है। तो कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है, ठीक है, वो 120% की तेज़ी से बढ़ रहा है। सेल्स जो है कंपनी का वो 57% की तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसके लिए दोस्तों दोनों कंपनी अभी अलग होने जा रही है कि दोनों को जो बोर्ड है, ठीक है, वो अपने बिजनेस को अच्छे से देख सकें। उसके साथ ही शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स का क्या स्टेक है, FII का क्या है, DII का क्या है, ठीक है, और गवर्नमेंट भी इसमें स्टेक होल्ड करती है। तो आप लोगों ने देख लिया कि कंपनी की जो फंडामेंटल कंडीशन है वो कितनी अच्छी हमें देखने को मिलती है। तो ज़रूर दोस्तों आप इस कंपनी को फोकस में रखिएगा, इसके रिलेटेड और जैसा भी अपडेट आएगा हम आपको डेफिनेटली प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि ये डेली बेसिस पे बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।